इस क्वेश्चन में हमें दे रखा है बिंदुओं जीरो कॉमा जीरो और ए कॉमा बी के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। यहाँ पर हमें दो पॉइंट दे रखे हैं, पहला हमें ए पॉइंट दे रखा है और दूसरा पॉइंट हमें ये दे रखा है। इन दोनों पॉइंटों के बीच की हमें यहाँ पर दूरी को ज्ञात करना है। और ये क्वेश्चन हमारा एक नंबर के लिए बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो आप इस क्वेश्चन को इस साल के लिए जरूर तैयार करके जाएं। एक नंबर में बहुत साल से रिपीट नहीं हुआ है, इस साल ये आपका आ सकता है। तो पहले मैं इस क्वेश्चन को आपको डायग्राम से समझा देता हूं और डायग्राम आपके सामने आ चुका होगा। एक हमारे पास हो जाएगा ए पॉइंट जो कि हो जाएगा जीरो कॉमा जीरो और एक हमारे पास हो जाएगा दूसरी तरफ पॉइंट बी जो कि हो जाएगा हमारा ए कॉमा बी। एक को मान लेंगे हम एक्स वन वाई वन, एक को मान लेंगे हम एक्स टू वाई टू। अब हमें इन दोनों के बीच की दूरी को निकालना है। उसके लिए यहाँ पर आपको दूरी सूत्र पता होना चाहिए। अगर आपको दूरी सूत्र पता होगा तो आप इस तरीके किसी भी क्वेश्चन को आराम से कर लेंगे। अब जिन स्टूडेंट को दूरी सूत्र नहीं पता है तो वो मैं आगे बता दूंगा, वहां से आप नोट कर लेना। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले जाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सबसे महत्वपूर्ण बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें, जिससे क्या है मैं जब भी इसी तरीके के और भी क्वेश्चन पर वीडियो अपलोड करूं तो उनकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जा सके। अब आगे देखते हैं हम इस क्वेश्चन के सोल्यूशन को। तो जैसे हमने डायग्राम में माना था वैसे हम यहाँ पर लिख देंगे। पहला पॉइंट हो जाएगा हमारे पास ए जीरो कॉमा जीरो, दूसरा पॉइंट हो जाएगा हमारे पास बी जो कि हो जाएगा ए कॉमा बी। यहाँ से हम x one y one x two y two इन सभी की वैल्यू को निकाल लेंगे। एक्स वन की वैल्यू आ जाएगी जीरो, वाई वन की वैल्यू आ जाएगी जीरो, एक्स टू की वैल्यू हो जाएगी हमारे पास ए और वाई टू की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास बी। अब हम यहाँ पर दूरी सूत्र को लगाकर, क्योंकि दूरी सूत्र में हमें x one y one x two y two इन सभी वैल्यू की जरूरत पड़ेगी, वो वैल्यूज हम यहाँ पर पहले ही निकाल चुके हैं। अब मैं आपको इसका फॉर्मूला बता देता हूँ और आप इन वैल्यूज को ध्यान रखना। तो हम यहाँ पर लिख देंगे इसलिए बिंदु ए तथा बी के बीच की दूरी ए बी बराबर हो जाएगी अंडर रूट में ए बी बराबर अंडर रूट में x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। ये हमारा दो पॉइंटों के बीच दूरी का सूत्र होता है, तो आप इसको नोट कर लेना जिनको ना पता हो। तो अब हम यहाँ पर इन सभी की वैल्यूज को रख देंगे जो अभी हमने पहले ही निकाल ली थी। उन वैल्यूज को हमने इसलिए पहले ही निकाल लिया था क्योंकि हमें पता था कि हमें इसका यूज फॉर्मूले में करना है। अगर आपको फॉर्मूला याद ही नहीं होगा तो आप उन वैल्यूज को निकालेंगे ही नहीं, इसलिए आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए। तो अब एक एक कर कर हम यहाँ पर वैल्यूज को रख देते हैं। एक्स टू की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास ए, एक्स वन की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास ज़ीरो। ऐसे ही यहाँ पर वाई टू की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास बी और वाई वन की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास ज़ीरो। तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा अंडर रूट में ब्रैकेट के अंदर ए माइनस ज़ीरो का whole square plus B minus zero का होल स्क्वायर। अब अगर हम ए में से ज़ीरो को माइनस करेंगे तब भी हमारे पास ए ही आएगा। तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा ए स्क्वायर जो कि आपको यहाँ पर दिख ही रहा होगा, प्लस है ही पहले से ही, बी में से अगर ज़ीरो को माइनस करेंगे तो हमारे पास बी ही आएगा। तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास बी स्क्वायर जो कि आपको यहाँ पर दिख ही रहा होगा। तो यही इस क्वेश्चन का आंसर भी हो जाएगा और इसको हम इस तरीके से लिख देंगे। और जब भी हम दूरी निकालते हैं तो वहां पर लिख देंगे इतने मात्रक है, ठीक है। और यहाँ पर हम इसके आंसर को इस तरीके से भी लिख देंगे कि अतः बिंदु जीरो कॉमा जीरो व ए कॉमा बी के बीच की दूरी कितनी हो जाएगी हमारी, अंडर रूट में A square plus B square मात्रक। ये इसका आंसर हो जाएगा। जो हमें क्वेश्चन में दो पॉइंट दे रखे थे उन दोनों पॉइंटों के बीच की दूरी हमारी कितनी आ जाएगी, अंडर रूट में A square plus B square मात्रक। एक नंबर के लिए बहुत सिंपल क्वेश्चन था, लेकिन आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए तब ये क्वेश्चन आपको सिंपल लगेगा, वरना आप इस क्वेश्चन को नहीं कर पाएंगे। इसलिए आपको किसी भी क्वेश्चन को करने से पहले उसके फॉर्मूले को पढ़ लेना चाहिए। और अगर आपको इस क्वेश्चन में कोई डाउट हो तो आप कमेंट कर कर पूछ लेना। और अगर आप इसी तरीके के और भी क्वेश्चन देखना चाहते हो तो मैंने इसकी एक प्रॉपर प्लेलिस्ट बना रखी है, वहां पर आपको इसी तरीके के सारे के सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे, चाहे वो हमारे एक नंबर वाले हों, दो नंबर वाले हों, चार नंबर वाले हों या फिर पांच नंबर वाले हों, सभी प्रकार के क्वेश्चन उस प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे। उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप देख लेना। और इस प्लेलिस्ट को आप अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना।